ssc gd 2024 की फिजिकल डेट्स को लेकर एक Viral notice आज सामने आया है। इस नोटिस के आउट होने के बाद से ही ये नोटिस Real है या Fake है, इसके ऊपर बहस छिड़ गई है। सो चार ऐसे पॉइंट्स मैं आपको बताने वाला हूं जिसके बाद आप खुद डिसाइड कर पाएंगे कि ये जो नोटिस है ये Real है या Fake है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप एक काम कीजिए, ये जो नोटिस है इसको ध्यान से देखिए। ये जो नोटिस है ये सीआरपीएफ की तरफ से आउट किया गया है और यहाँ पर इस नोटिस में सीआरपीएफ को आपकी नोडल फोर्स बताया गया है, जबकि ssc gd 2024 की जो नोडल फोर्स है वो इस बार आईटीबीपी है, सीआरपीएफ नहीं है। सो सबसे पहला एरर तो स्टार्टिंग में ही कर दिया गया कि सीआरपीएफ को यहां पर आपकी नोडल फोर्स बता दिया गया। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर टू की। देखिए, यहां पर जो ये फिजिकल कंडक्ट करवाने का नोटिस आउट किया गया है ये सीआरपीएफ की तरफ से किया गया है कि आपका जो फिजिकल है वो सीआरपीएफ यहां पर कंडक्ट करवाएगी। सो यहां पर आप इस चीज को समझिए कि आपकी फोर्स का सिलेक्शन करने के लिए बार-बार जो बिड है उसको यहां पर ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है कि आपकी बिड इस तारीख को ओपन होगी, इस तारीख को क्लोज होगी। सो यहां पर बिना बिड के, यानी कि बिना आपकी जो जो बोली लगती है कि भाई कौन सा फोर्स आपका फिजिकल कंडक्ट करवाएगा, उसके बिना सीआरपीएफ को ये ठेका कहां से मिल गया कि भाई इस बार का जो आ, फिजिकल है वो सीआरपीएफ कंडक्ट करवाएगी। सो सेकंड रीजन ये भी है कि सीआरपीएफ के पास अभी कोई भी ऑफिशियल ये है ही नहीं कि सीआरपीएफ को पूरे राइट्स दे दिए गए हों कि भाई इस बार का फिजिकल जो है वो सीआरपीएफ करवा देगी। और अगर ऐसा होता तो जो आपकी बिड जो डेट रखी गई है 26 तारीख, जो कि 19 तारीख थी, उससे 7 दिन और बढ़ा दी गई थी, उसको यहां पर क्यों रखी गई है? वो इसीलिए रखी गई है कि एजेंसी का सिलेक्शन यहां पर किया जाए। सो सिलेक्शन होने से पहले कोई भी एजेंसी कैसे क्लेम कर सकती है कि आपका जो फिजिकल है वो इस बार हम कंडक्ट करवाएंगे, ठीक है। थर्ड रीजन यहां पर होता है कि आप यहां पर लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट नोटिस, इंपॉर्टेंट अपडेट, तो यहां पर आप देखेंगे जो इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है ना, इसका आई आप एक बार चेक कीजिए, यहां पर साफ-साफ पता लग रहा है कि इस आई को एडिट करने के बाद दोबारा से लिखा गया है, क्योंकि इसका जो फॉन्ट है, जो इसकी, जो अक्षरों के अंदर इंक यूज की गई है, जो मोटाई यूज की गई है और जो फॉन्ट यूज किया गया है वो यहां पर मैच नहीं कर रहे हैं। इस वजह से तीसरे पॉइंट के अंदर भी यहां पर एरर है। अब फोर्थ पॉइंट है, आप पिछले जितने Viral notice हुए थे एक बार आप उन सारे नोटिस को एक बार उठा के देखिएगा, और जब आप उन नोटिस से इस नोटिस को मैच करेंगे तो आप खुद इस चीज को रियलाइज करेंगे कि इसके अंदर सिर्फ जो डेट है उसको यहां पर सिर्फ जो है चेंज की गई है, उसके बाद बाकी सारी चीजें जो है वो यहीं की यहीं है। हूबहू सारी चीजें कॉपी करने की बहुत शानदार कोशिश की गई है, बट कहते हैं ना नकल में भी अकल की जरूरत होती है। सो यहां पर जो कुछ गलतियां की गई हैं, यहां पर जो भी छोटी-छोटी ये चार मिस्टेक्स की गई हैं, इससे साफ जाहिर होता है कि आपका जो ये नोटिस है ये यहां पर Real नहीं है, टोटली Fake है। आपका 26 तारीख को जब एक बार डिसाइड हो जाएगा कि भाई जो आपकी नोडल फोर्स है वो कौन सी सिलेक्ट की गई है, किसको ये जो है कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है कि इस बार आपका फिजिकल करवाया जाए, उसके बाद ही आपकी जो physical date है वो यहाँ पर आउट की जाएगी। और मोस्ट प्रोबेबली यही है कि अगस्त के अंदर आपका जो फिजिकल है वो यहाँ पर कंडक्ट करवाया जाएगा। सो मिलेंगे एक और बड़ी वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार।